नमस्कार आप सभी को। जैसा कि आप सब जानते होंगे, आपकी परीक्षा में साइंस और मैथ से काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं और साइंस और मैथ अन्य विषयों की भांति आपकी परीक्षा में एक महत्वपूर्ण, आप कह सकते हो, जगह रखता है। एक महत्वपूर्ण योगदान है इन प्रश्नों का। तो इन प्रश्नों को लगातार हम देख रहे हैं, पिछले तीन से चार वीडियो में हमने देखा और ये सीरीज हमारी लगातार चल रही है और प्रयास है कि इन प्रश्नों को और बेहतर तरीके से देखने का प्रयास किया जाए। आज के इस सेशन में लगभग 10 से 12 प्रश्न हैं जिनमें मैथ और साइंस के प्रश्न हैं। जहां भी आपको लगे कोई समस्या तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मैथ के प्रश्नों के लिए उनको दोबारा कल की कक्षा में हम बता देंगे। लेकिन जितने भी प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं प्लीज़ उनका आप कह सकते हैं कि उनको बार बार रिवाइज आप अवश्य करें। आपके पास पाठ्य पुस्तक है, ठीक है, विशेष रूप से पीएससी के लिए जो आप पाठ्य पुस्तक यूज करते हैं उसमें आप देखिए जहां भी आपके इस टॉपिक से जुड़े हुए प्रश्न दिए हैं उनको हल करने का प्रयास करें और यदि कहीं भी कोई समस्या आती है तो उसके लिए आप हमें बताएं। चलिए एक एक करके अब प्रश्नों को देखते हैं। चलिए अब आगे के प्रश्नों को देख लेते हैं, पहले से सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को, ठीक है। चलें चलिए एक बार फिर से सभी उपस्थित हो जाएं। अब हम देखने वाले हैं विज्ञान से जुड़े हुए प्रश्नों को और साइंस के साथ साथ मैथ से जुड़े हुए प्रश्नों के। टोटल प्रश्न संख्या जो यहाँ पे है लगभग 12 से 13 प्रश्न आपको कुल मिलाकर देखने को मिलेंगे। और इन 12 से 13 प्रश्नों से जैसे आपकी पिछले तीन वीडियो में रिवीजन आपका होता आया है, ठीक है, उसी प्रकार से रिवीजन होगा। और आपकी परीक्षा की आप संभावित तिथि भी आ गई है, तो निश्चित रूप से अब आपको बेहतर तरीके से आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में ये सेक्शन आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए इस पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। चले एक एक करके अब प्रश्नों को देख लेते हैं, जो ना समझ में आएगा उसको नोट भी करते हुए चलिएगा। पहला प्रश्न क्या है आपके सामने, ध्यान से हमें देखना है। पहला प्रश्न कह रहा है श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा कोई परिवर्तन नहीं होता है। बोला जा रहा है श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो बताएं श्वसन क्रिया में वायु के किस घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ये आपको बताना है। चलिए फास्ट जवाब दीजिएगा। श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, जलवाष्प, नाइट्रोजन। बताएं इनमें से किसकी मात्रा में परिवर्तन नहीं होता है। फास्ट जवाब दीजिएगा।
देखो, अंतःश्वास तथा उच्छ्वास, इन दोनों के दौरान यदि हम बात करें तो आपको देखने को मिलता है जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन जो है इसकी मात्रा अपरिवर्तित रहती है। कब अपरिवर्तित रहती है? अंतःश्वास, अंतःश्वास क्रिया के दौरान तथा उच्छ्वास क्रिया के दौरान जो है इसकी मात्रा अपरिवर्तित रहती है, यह हमें जानना चाहिए। इसके साथ साथ आपको बता दें, मानव सहित सभी स्तनधारी, मानव सहित जो सभी स्तनधारी हैं उनमें फेफड़े या फुफ्फुस इसको बोलते हैं, फेफड़े या फुफ्फुस या जो भी बोलते हैं, ठीक है, फेफड़े या फुफ्फुस के माध्यम से वायु का जो है या गैस का जो है वह आदान प्रदान होता है, इसीलिए इसे फुफ्फुसीय श्वसन कहते हैं, इसीलिए इसे फुफ्फुसीय श्वसन कहते हैं, यह भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कहने का मतलब है कि अंतःश्वास तथा उच्छ्वास के दौरान ऑक्सीजन वायु की जो मात्रा होती है जो हमारे शरीर में प्रवेश करती है गैसों की मात्रा, उनमें नाइट्रोजन की मात्रा अपरिवर्तित रहती है और मानव सहित सभी स्तनधारी जो हैं वो फेफड़े या फुफ्फुस के माध्यम से गैसों का आदान प्रदान करते हैं, जिससे इसको फुफ्फुसीय श्वसन नाम भी दिया जाता है, यह भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो, मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन होता है। मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन कैसे होता है? तीन चीज दिया है, रक्त के द्वारा, फुफ्फुस के द्वारा, ऊतक के द्वारा। तो इनका क्रम पूछा जा रहा है कि किस क्रम में होता है, वही क्रम आपको बताना है। चलिए बताइएगा किस क्रम में होता है, ये आपको बताना है। चलिए किस क्रम में आपको देखने को मिलता है ये आपको बताना है। मानव शरीर में जो ऑक्सीजन प्रवेश करती है उसका क्रम क्या है ये आपको बताना है। चलें बताइएगा उसका क्रम क्या है ये आपको बताना है। चलिए अब इसमें क्रम आपको बताना है। सबसे पहले आप जानते हो मानव शरीर में जो ऑक्सीजन पहुंचती है, जब हम सांस लेते हैं, मतलब आप कह सकते हो अंतःश्वास तथा उच्छ्वास के दौरान जो है ऑक्सीजन या गैसें जो हैं वो हमारे शरीर में प्रवेश करती हैं, मतलब फेफड़ों के फेफड़ों तक पहुंचती हैं। तो जो प्रवेश करती हैं कहीं ना कहीं फुफ्फुस के द्वारा होता है, फेफड़ों के द्वारा होता है। तो सबसे पहले जो गैसें होती हैं, ऑक्सीजन की जब बात आप करते हो तो सबसे पहले ये फेफड़ों तक पहुंचता है। फेफड़ों में वायु कोष्टक पाए जाते हैं। जो फेफड़े आपके होते हैं उसमें आपको वायु कोष्टक दो देखने को मिलते हैं, और ये जो वायु कोष्टक होते हैं ये रुधिर कोशिकाओं द्वारा घिरे होते हैं। इसमें वायु कोष्टक होते हैं और वायु कोष्टक रुधिर कोशिकाओं द्वारा घिरे होते हैं, इसलिए इसका सही उत्तर है दो एक तीन। और आपको जैसे मैंने बताया, सबसे पहले ऑक्सीजन जब हम गैसों को अंदर लेते हैं अपनी श्वसन प्रक्रिया के दौरान, तो सबसे पहले फेफड़ा काम करता है, ठीक है, फुफ्फुस काम करता है, ये आपको पता होना चाहिए। और जैसे मैंने आपको बताया, फेफड़ों में वायु कोष्टक पाए जाते हैं और ये जो वायु कोष्टक होते हैं ये रुधिर कोशिकाओं से घिरे होते हैं और रुधिर कोशिकाओं से घिरे होने के कारण जब रुधिर कोशिकाओं से होकर ऑक्सीजन पहुंचती है, आगे बढ़ती है, तो यह ऊतकों पे जाती है। तो सबसे पहले फुफ्फुस के द्वारा, फिर रक्त के द्वारा और फिर ऊतकों के द्वारा। तो दो एक तीन ये क्रम आपको पता होना चाहिए, ये आपको क्रम हमेशा याद रखना है। चलें अगला प्रश्न, कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है, ये आपको बताना है। पाचन क्रिया को, लीवर की कार्यशील को, या किडनी की कार्यशीलता को, या रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को। बताएं किसको प्रभावित करती है, ये आपको बताना है। कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता किसको प्रभावित करती है? फास्ट जवाब दीजिएगा। देखो, आपको इतना पता होना चाहिए कि जो लाल रुधिर कणिकाएं होती हैं, लाल रुधिर कणिकाओं में मौजूद हीमोग्लोबिन प्रोटीन जो है वो ऑक्सीजन के वाहक का कार्य करते हैं। जो हीमोग्लोबिन प्रोटीन होते हैं वो ऑक्सीजन के वाहक का कार्य करते हैं और वाहक के कार्य करने के दौरान ये शरीर के विभिन्न अंगों के ऊतकों तक ऑक्सीजन को पहुंचाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद आप जानते हो कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये हीमोग्लोबिन के प्रति आकर्षण, इसकी जो आकर्षण क्षमता होती है हीमोग्लोबिन के प्रति वो ऑक्सीजन से कई गुना ज़्यादा होती है। मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड की हीमोग्लोबिन के प्रति ऑक्सीजन आकर्षण ऑक्सीजन की तुलना में 250 गुना ज़्यादा होती है। ठीक है, मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये बहुत तेजी से खींचा जा सकता है किसकी तरफ? हीमोग्लोबिन के प्रति, क्योंकि ऑक्सीजन से ज़्यादा इसकी क्षमता है, 250 गुना ज़्यादा क्षमता इसकी है खींचने की। ठीक है, इसके बाद आपको बता दें कि जैसे ही कार्बन मोनोऑक्साइड, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड एक विषाक्त गैस है, और जैसे ही यह जाकर रक्त के हीमोग्लोबिन से मिलती है तो आपको देखने को मिलता है ये बनाती है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बनाती है? कार्बोक्सी, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन।
और ये जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है, जब हम इसकी बात करते हैं तो आपको बता दें इससे रक्त की ऑक्सीजन परिवहन क्षमता कम हो जाती है। तो कहने का मतलब है, सबसे पहले आपको यह समझने की जरूरत है कि लाल रुधिर कणिकाओं में मौजूद हीमोग्लोबिन प्रोटीन ऑक्सीजन के वाहक का काम करते हैं, ठीक है, और ये ऑक्सीजन का परिवहन कर विभिन्न शरीर के विभिन्न ऊतकों तक पहुंचाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ कार्बन मोनोऑक्साइड जो है, हीमोग्लोबिन के प्रति जो इसका आकर्षण है, ये ऑक्सीजन की तुलना में 250 गुना ज़्यादा होता है, जिसके कारण ये बहुत तेज़ी से जाकर हीमोग्लोबिन से मिल जाती है। और जब हीमोग्लोबिन से, यह रक्त के हीमोग्लोबिन से जब मिलती है तो यहाँ पे बनाती है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। और जब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है तो इससे ऑक्सीजन की, रक्त की जो है वो ऑक्सीजन की परिवहन करने की जो क्षमता है वो कम हो जाती है। और जैसे ही क्षमता कम होती है तो उसके बाद उसका प्रभाव आपको देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब है कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? ये प्रभावित करती है रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को। डी विकल्प आपका सही उत्तर है, ठीक है। और आप जानते हो श्वसन में ऊर्जा जो है वो एटीपी के रूप में उत्पादित होती है। मानव शरीर में यदि आपसे पूछ लिया जाए कि मानव शरीर का जो ताप होता है वो नियंत्रण कौन करता है, मानव शरीर के ताप को नियंत्रण कौन करता है, यह भी आपको पता होना चाहिए। तो आपको बता दें हमारे ह्यूमन बीइंग का जो ताप होता है, हमारे शरीर का जो ताप होता है उसको नियंत्रित करते हैं हमारे फेफड़े। तो ये आपको याद रखना है कि मानव शरीर का जो ताप होता है उसको नियंत्रित कौन करता है, उसको नियंत्रित करते हैं शरीर के फेफड़े। यह आपको पता होना चाहिए। पूछा भी जा सकता है कि मानव शरीर को ताप को नियंत्रित कौन करता है, तो आपको बताना है फेफड़े करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य में रक्त का कुल परिमाप होता है कितना? एक स्वस्थ मनुष्य में रक्त का कुल परिमाप कितना होता है, बताएं। एक स्वस्थ मनुष्य में रक्त का कुल परिमाप कितना होता है? फास्ट जवाब दीजिएगा। 5 से 6 लीटर, 3 से 4 लीटर, 8 से 10 लीटर या 10 से 12 लीटर। चलें फास्ट जवाब, जवाब दीजिएगा इसका। चले फास्ट जवाब। देखो स्वस्थ मनुष्य के जब शरीर की बात करते हैं तो 5 से 6 लीटर का एवरेज होता है। और ये 5 से 6 लीटर आप याद रखो या दूसरे शब्दों में आप याद रख लीजिए कि शरीर की मात्रा, जो रक्त की मात्रा है वो शरीर के भार के 7 से 8% तक होती है।
जो रक्त की मात्रा है वो शरीर के भार के सात से आठ प्रतिशत तक होती है, ये आपको पता होना चाहिए। और रक्त एक संयोजी ऊतक है, यह भी आपको याद रखना है। रक्त क्या है? रक्त एक संयोजी ऊतक है, यह भी आपको पता होना चाहिए। रक्त एक संयोजी ऊतक है और रक्त की जो मात्रा है व्यक्ति विशेष के शरीर में, उसके शरीर के भार के सात से आठ प्रतिशत तक होती है। दूसरे शब्दों में पाँच से छः लीटर आप याद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। चले, और आपको बता दें, पिछला प्रश्न जो अभी हमने देखा था उससे जुड़े हुए कुछ फैक्ट हैं जो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि यहाँ पे हृदय की बात हो रही है, प्रश्न शायद हमने छोड़ दिया, कोई बात नहीं, एक बार फिर से देख लेते हैं। बोला जा रहा है हृदय स्पंदन एक विद्युतीय तरंग द्वारा निष्पादित होती है जो उपजती है कहां पर, ये कहां पर उपजती है ये आपको बताना है। क्या बोला जा रहा है? हृदय स्पंदन एक विद्युतीय तरंग द्वारा निष्पादित होती है, यह कहाँ उपजती है ये आपको बताना है। हृदय में, मस्तिष्क में, रुधिर में, मेरुरज्जु में, कहाँ पर यह तरंग उपजती है ये आपको बताना है। चलिए बताएं। आप जानते हो एक स्वस्थ व्यक्ति का जो हृदय है वो एक मिनट में यदि हम देखें तो बहत्तर बार कंपन करता है, ये आपको पता होना चाहिए। स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार कंपन करता है, हार्ट बीट इसकी होती है। और यदि आपसे पूछ लिया जाए कि हृदय जो है, हृदय जो हमारा है, क्योंकि ये रक्त को जो है पंप करता है, तो हृदय प्रति मिनट कितने रक्त को पंप करता है, तो आपको बता दें हृदय जो हमारा है वो प्रति मिनट यदि हम बात करें तो पाँच से छः लीटर रुधिर पंप करता है। याद रखिएगा, हृदय हमारा पाँच से छः लीटर रुधिर जो है ये पंप करता है प्रति मिनट, यह भी आपको पता होना चाहिए। हमारा हृदय प्रति मिनट पाँच से छः लीटर रुधिर पंप करता है। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि क्या हमारा हृदय कभी आराम भी करता है, क्या हमारे शरीर में जो हृदय है वो कभी आराम भी करता है? जी हाँ, करता है। कब करता है? जैसे आपने देखा एक मिनट में बहत्तर कंपन होते हैं, तो इन एक से दो कंपन के बीच जो अंतराल होता है उसी दौरान सिर्फ हमारा हृदय रेस्ट करता है, बाकी के समय कभी भी हमारा हृदय रेस्ट नहीं करता। सिर्फ दो कंपनों के बीच में, दो हार्ट बीट के बीच में जो गैप होता है उसी दौरान हमारा हृदय आराम करता है, यह भी आपको पता होना चाहिए। यदि आपसे पूछ लिया जाए, क्योंकि हृदय की बात हो रही है, तो हृदय कितने भागों में बटा होता है, हृदय कितने भागों में बटा होता है, कितने कक्षों में बटा होता है, तो आपको याद रखना है हृदय हमारा चार कक्षों में बटा होता है।
मनुष्य का हृदय चार कक्षों में बटा होता है, यह भी आपको पता होना चाहिए। और एक से दो की यदि हम बात करें, ऊपरी कक्षों को दायां या बायां, आप जानते होंगे अलिंद नाम आपने सुना होगा, दायां बायां अलिंद जो है ये बटे होते हैं, जैसे चार भाग हैं तो इन चार भागों में कुछ इस तरह से आपकी बनावट है कि ये चार कॉलम हैं। यहाँ पे दायां अलिंद हो गया, बायां अलिंद हो गया ऊपरी भाग में, ऊपरी भाग में दायां अलिंद, बायां अलिंद। और यदि हम निचले भाग में यदि हम बात करते हैं तो दायां निलय और बायां निलय। तो याद रखिएगा निचले भाग का जो विभाजन है उसको निलय कहते हैं और ऊपरी भाग का जो विभाजन है उसको अलिंद कहते हैं। यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। पूछा जा सकता है कि हृदय को जो चार कक्षों में विभाजित किया जाता है, इनमें ऊपरी भाग को क्या कहा जाता है, तो याद रखना है ऊपरी भाग को अलिंद कहा जाता है और निचला जो भाग होता है उसको निलय कहा जाता है। यह आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ आप जानते हो एक मनुष्य में सामान्यतः हीमोग्लोबिन की जो मात्रा होती है वो 15 ग्राम प्रति 100 मिलीलीटर होती है। 15 ग्राम प्रति 100 मिलीलीटर होती है, ये आपको पता होना चाहिए हीमोग्लोबिन की मात्रा शरीर में। इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए एक ग्राम हीमोग्लोबिन में लगभग एक दशमलव चार, एक ग्राम हीमोग्लोबिन में लगभग एक दशमलव तीन चार मिलीलीटर ऑक्सीजन जो है वो बंधी होती है, यह भी आपको याद रखने की जरूरत है। और इस प्रश्न का सही उत्तर है हृदय। तो हृदय से संबंधित मुझे लगता है कि अब कोई भी प्रश्न आएगा तो आप आसानी से जवाब दे सकते हैं, कमियां नहीं होंगी। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ से मैथ के प्रश्न शुरू हो रहे हैं, ठीक है। पिछले जो मैथ के प्रश्न थे आपसे बोला जाता है, सिर्फ एक क्वेरी आई थी कि इसको रिपीट कर दीजिए, निश्चित रूप से उस प्रश्न को अगली कक्षा में मैं अलग से करवा दूंगा। लेकिन आज जो प्रश्न है विशेष रूप से समय तथा कार्य से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। समय तथा कार्य से संबंधित प्रश्न है। कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको समझनी चाहिए, जैसे व्यक्ति की कार्यक्षमता, व्यक्ति की कार्य क्षमता ये आपको पता होना चाहिए क्या होता है, व्यक्ति की कार्य क्षमता क्या होती है। इस प्रश्न पे आगे से जाने से पहले इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो व्यक्ति की कार्य क्षमता मतलब हो गया इकाई समय में व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य। इकाई समय में व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य ही उस व्यक्ति की कार्य क्षमता होती है, यह आपको पता होना चाहिए। मतलब कि कि यदि आपसे पूछा जाए इसका दूसरे शब्दों में, तो किसी व्यक्ति की जितनी क्षमता होगी, क्षमता ज़्यादा होगी तो कार्य ज़्यादा होगा, और कार्य ज़्यादा होगा तो समय क्या लगेगा, कम लगेगा। तो कहने का मतलब है कि यदि किसी व्यक्ति की क्षमता ज़्यादा है तो उसी किसी कार्य को करने में कम समय लगेगा, यदि किसी व्यक्ति की कार्य क्षमता कम है तो किसी कार्य कर, को करने में उसको समय ज़्यादा लगेगा। मतलब समय प्रोपोर्शनल टू वन अपान कार्य क्षमता, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। समय ज़्यादा लगेगा तो कार्य क्षमता कम होगी, कार्य क्षमता ज़्यादा होगा तो समय कम लगेगा, ठीक है। इसके साथ बात आती है व्यक्तियों की संख्या। व्यक्तियों की संख्या ये भी मायने रखता है इस प्रकार के प्रश्नों में। व्यक्तियों की संख्या जितनी ज़्यादा होगी कोई भी कार्य करने में आपको उतना कम समय लगेगा। यदि व्यक्तियों की संख्या कम होगी तो कोई कार्य करने में आपको ज़्यादा समय लगेगा। तो यहाँ भी व्यक्तियों की संख्या भी बराबर हो गई वन अपान आप कह सकते हो कार्य करने में जो लगा व्यक्तियों की संख्या है। तो समय प्रोपोर्शनल टू यहाँ भी कर सकते हो, समय प्रोपोर्शनल टू वन अपान व्यक्तियों की संख्या, मतलब व्यक्ति की संख्या ज़्यादा होगी तो समय कम लगेगा किसी कार्य को करने में, यदि व्यक्ति की संख्या कम होगी तो कार्य को करने में समय ज़्यादा लगेगा, यह भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब इसके साथ साथ यदि आपसे पूछ लिया जाए व्यक्ति के एक दिन का कार्य, किसी व्यक्ति द्वारा एक दिन में किया गया कार्य, तो किसी व्यक्ति द्वारा एक दिन में कार्य किया गया कार्य बराबर एक बटे उस व्यक्ति द्वारा संपूर्ण कार्य संपूर्ण कार्य को करने में लगा समय। मान लीजिए कोई बोल देता है कि कोई एक व्यक्ति है जो एक कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है, एक कार्य को कोई व्यक्ति है जो पंद्रह दिन में कर सकता है, तो उस व्यक्ति का एक दिन का कार्य कितना होगा? उस व्यक्ति का एक दिन का कार्य हो जाएगा एक बटा पंद्रह, यह आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ आप जानते हो एक सूत्र भी यहाँ पे आपको याद रखना होता है इस तरह के प्रश्नों में, M D H equal to M do, मतलब M one D one H one बराबर M two D two H two, ये आप याद रखिएगा, ये सूत्र भी जरूरत पड़ेगी, लेकिन आज के जो प्रश्न है वहां पर इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब पहला प्रश्न देखते हैं, इसके बाद चीजें समझ में आएंगी। पहला प्रश्न क्या कह रहा है? पहला प्रश्न आपसे कह रहा है रमेश किसी कार्य को 10 दिनों में कर सकता है। रमेश किसी कार्य को 10 दिनों में कर सकता है, कंचन उसी कार्य को 15 दिनों में कर सकता है। दोनों एक साथ काम करना शुरू किए, मगर तीन दिन बाद, मतलब तीन दिन तक दोनों ने कार्य साथ किया और तीन दिन बाद कंचन जो है वो कार्य छोड़कर चला गया और रमेश ही अकेले शेष कार्य को पूरा करता है। तो कार्य को पूरा होने में कुल कितने दिन लगेंगे? यहाँ पे जरूर ध्यान दीजिएगा, कार्य को पूरा होने में कुल कितने दिन लगेंगे। अभी आपने देखा दो व्यक्ति थे, एक का नाम क्या था? एक का नाम था रमेश। मान लो कोई कार्य ये है, एक का नाम है रमेश, एक का नाम है कंचन। मतलब ये जो पहला तीन दिन है, इस दौरान रमेश और कंचन दोनों कार्य करते हैं, R for Ramesh, K for Kanchan. लेकिन बाद का जो होता है कंचन कार्य छोड़कर चला जाता है, मतलब शेष कार्य जो है, शेष कार्य जो है ये रमेश अकेले करता है। ठीक है, अब यहां से इतनी जानकारी आपको हो गई। अब शेष कार्य मान लो हमने देख लिया, शेष कार्य को पूरा करने में उसको यक्स दिन लगता है। ठीक है, हमने मान लिया शेष कार्य को पूरा करने में रमेश को यक्स दिन लगता है। हमने माना रमेश, अब इस प्रश्न के लिए हमने माना, माना रमेश शेष कार्य को यक्स दिन में पूरा करता है। ठीक है, शेष कार्य को रमेश जो है यक्स दिन में पूरा करता है, ये हमने मान लिया। अब जैसे ही हमने माना रमेश शेष कार्य को यक्स दिन में पूरा करता है, अब हमें क्या निकालनी है, रमेश और कंचन की कार्य क्षमता निकाल लेनी है। मतलब कार्य क्षमता मतलब क्या, उनका एक दिन का कार्य। तो रमेश का यदि हम एक दिन का कार्य देखें, रमेश का एक दिन का कार्य, तो पूरा कार्य कितने दिनों में करता है, दस दिन में। तो एक दिन में कितना करेगा, एक बटा दस भाग। इसी तरह कंचन पूरा कार्य कितने दिन में कर लेता है, पंद्रह दिन में। तो एक दिन में कितना करेगा, एक बटा पंद्रह। ठीक है, ये निकल गई, दोनों की कार्य क्षमता निकल गई, ये हमें पता हो गया। अब इसके बाद प्रश्न में क्या कह रहा है कि तीन दिन तक, अब देखो यहां से ध्यान दीजिएगा, प्रश्नानुसार कह रहा तीन दिन तक दोनों साथ मिलकर कार्य करते हैं, मतलब तीन दिन तक, एक दिन का कार्य रमेश का कितना है, एक बटा दस, तीन दिन का कितना हो जाएगा, तीन बटा दस। एक दिन का कंचन का कार्य है एक बटा पंद्रह, तीन दिन का कितना कार्य हो जाएगा, तीन बटा पंद्रह। ठीक है, अब शेष कार्य कितना बचा है, यक्स, बोला जा रहा है कि यक्स दिन में पूरा होगा, तो जो शेष कार्य बचा है वो यक्स दिन में पूरा होगा। तो जब यक्स दिन की बात आ रही है और कर कौन रहा है, रमेश कर रहा है, तो रमेश जो है शेष कार्य को रमेश एक दिन में करता है एक बटा पंद्रह कार्य, सॉरी एक बटा दस कार्य, तो यक्स दिन में कितना करेगा रमेश, यक्स बटा दस कार्य बराबर कितना, एक कार्य की बात हो रही है। मतलब तीन दिन दोनों साथ कार्य करते हैं, इसलिए इनको हमने तीन से गुणा कर दिया। शेष कार्य रमेश पूरा करता है यक्स दिन में, एक दिन में रमेश करता है एक बटा दस, यक्स दिन में कितना करेगा, यक्स बटा दस। अब इनको हमने हल कर लेना है। इनका यदि हम लघुत्तम ले लेते हैं तो आपका आ गया तीस, यहाँ पे हो गया नौ प्लस छः प्लस तीन एक्स बराबर एक, ठीक है, और नौ और छः पंद्रह, तीन एक्स बराबर तीस माइनस पंद्रह, तीन एक्स बराबर पंद्रह, एक्स बराबर पाँच, एक्स बराबर आ गया पाँच। अब पाँच क्या आया है, शेष कार्य को करने में लगा समय कितना है, पाँच। पहले कितने दिन किया गया है कार्य, तीन दिन, तो कुल समय पूछा गया है तो पाँच और तीन बराबर आठ दिन, मतलब डी विकल्प आपका सही उत्तर है। ठीक है, अब देखो इसमें क्या था, सबसे पहले इस तरह के प्रश्न में आ, उनकी कार्य क्षमता हमें निकालनी होती। कोई भी प्रश्न इस तरह का होगा उसमें बोला जाएगा दो दिन तक दोनों साथ मिलकर कार्य करते हैं, फिर एक छोड़ के चला जाता है, तो उनकी कार्य क्षमता निकालनी पड़ेगी, एक दिन में अगला कितना कार्य करता है। फिर इसके बाद प्रश्न के अनुरूप जिस तरह से प्रश्न की मांग हो उस तरह से चीज़ों को मांग कर हमें पूरा कर लेना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। राजू किसी काम को दस दिन में कर सकता है, राजू किसी काम को दस दिनों में कर सकता है तथा सोनू उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है। ठीक है, दोनों एक साथ काम करना शुरू करते हैं, मगर दो दिन बाद राजू काम छोड़कर चला जाता है और सोनू अकेले ही वह काम पूरा खत्म करता है। सेम प्रश्न है, जैसे अभी हमने पहला प्रश्न लगाया है उसी की तरह ही सेम प्रश्न है, कहीं भी कुछ भी बदलाव नहीं है। लेकिन चलिए समझ लेते हैं यहाँ पे क्या क्या नाम है, राजू और सोनू। हमने माना ये पूरा आपका डायग्राम बन गया, मतलब दो दिनों तक दोनों ने कार्य किया। यहाँ पे दो दिन की बात हो रही है, दोनों ने कार्य किया, राजू और सोनू दोनों ने कार्य किया। बाद में राजू काम छोड़कर चला गया, मतलब सोनू उस कार्य को करता है। तो हमने तुरंत मान लिया, मान लिया सोनू उस कार्य को यक्स दिन में पूरा करता है। ठीक है, माना सोनू उस कार्य को यक्स दिन में पूरा करता है, माना सोनू शेष कार्य को यक्स दिन में पूरा करता है। ठीक है, अब तुरंत इसके बाद क्या निकालना चाहिए, दोनों का एक दिन का कार्य। पहले राजू एक दिन में कितना कार्य करता है, राजू का एक दिन का कार्य, तो राजू कितना करता है, राजू किसी काम को दस दिनों में करता है, तो एक दिन में कितना करेगा, एक बटा दस। इसी तरह से जब सोनू की बात आती है तो सोनू का एक दिन का कार्य कितना हो गया, सोनू का एक दिन का कार्य हो गया एक बटा पंद्रह। ठीक है, क्योंकि पूरा कार्य पंद्रह दिन में करता है, एक दिन में कितना करेगा, एक बटा पंद्रह। इसी को इनकी कार्य क्षमता भी कहते हैं। अब प्रश्न में जैसे बोला गया है कि दो दिन तक दोनों साथ कार्य करते हैं, यदि ये एक दिन में एक बटा दस करता है तो दो दिन में कितना करेगा, दो से इसको गुणा कर दो। यदि सोनू एक दिन में एक बटा पंद्रह करता है, दो दिन में कितना करेगा, दो से इसको गुणा कर दो। तो यहाँ से आ गया प्रश्न के अनुसार यदि हम देखें तो ये हो गया दो बटा दस राजू का कार्य, दो बटा पंद्रह सोनू का कार्य प्लस शेष कार्य को जो है वो सोनू अकेले करता है, तो शेष कार्य को कितने दिन में, यक्स दिन में करता है, और सोनू एक दिन में कितना कार्य करता है, सोनू एक दिन में करता है एक बटा पंद्रह, तो यक्स दिन में कितना करेगा, यक्स बटा पंद्रह बराबर एक। हल कर लेना है। यहाँ भी यदि आप देखोगे तो इसका भी लघुत्तम आप कह सकते हो तीस, तो छः प्लस चार प्लस दो यक्स बराबर एक। यहाँ पे यदि हम देखेंगे दो यक्स प्लस दस बराबर तीस, यहाँ पे यदि हम देखेंगे दो यक्स बराबर बीस, एक्स बराबर दस, ये आपका हो गया उत्तर, एक्स बराबर दस। अब बोला गया है कार्य पूरा होने में कुल कितने दिन लगते हैं, दस दिन ये लगते हैं प्लस दो दिन पहले किया जाता है, तो टोटल हो गए बारह दिन। डी विकल्प सही उत्तर है। इस तरह के प्रश्नों में ध्यान रखिएगा कि जो यहाँ पे आप उत्तर निकालोगे वह भी विकल्प में अवश्य दिया होगा। और कई बार क्या होता है, परीक्षा की दबाव में, जल्दबाजी में हम क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे उत्तर आया तुरंत हम ले जाके टिक कर देते हैं। हमें ध्यान रखना है कार्य पूरा होने में कुल कितना समय लगता है, मतलब जब ये अकेले कार्य करता है वह भी जोड़ा जाएगा और जब पहले दोनों साथ मिलकर कार्य करते हैं वह भी जोड़ा जाएगा, तो दोनों मिलाकर आ गया आपका बारह। चलो इसको बताओ, राम किसी काम को दस दिन में खत्म कर सकता है, राम किसी काम को दस दिन में खत्म कर सकता है तथा श्याम उसी कार्य को पंद्रह दिन में खत्म कर सकता है। श्याम ने कार्य को अकेले ही करना शुरू किया, यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे पहले अकेले कार्य करना शुरू करता है मगर छठे दिन से राम भी उसके साथ आ जाता है। अभी तक क्या होता था कि दो साथ में कार्य करना शुरू करते थे, बाद में तीस एक अलग हो जाता था, एक छोड़ के चला जाता था। यहाँ पे क्या है कि पहले सिंगल कार्य करना एक कोई शुरू कर रहा है, बाद में उसके साथ एक दूसरा भी जुड़ जा रहा है, यह आपको पता होना चाहिए। अब इसमें यदि हम देखें तो आप तुरंत ऐसे चार्ट जैसे अब तक हमने बनाया इस तरह से आपने बना लिया। तो दो लोग हैं, पहला पहला क्या है, राम किसी कार्य को दस दिन में कर सकता है, ठीक है, लेकिन कार्य शुरू कौन कर रहा है, श्याम ने अकेले कार्य शुरू किया, मतलब पहले श्याम शुरू करता है, ठीक है, और कितने दिन करता है, छह दिन करता है। बाद में क्या आता है, राम और श्याम दोनों आ जाते हैं, तो हम मान लेते हैं कि शेष कार्य को राम और श्याम मिलकर यक्स दिन में पूरा कर लेंगे। बस अब प्रश्नानुसार आपको चले जाना है। आपने माना राम और श्याम, राम और श्याम शेष कार्य को यक्स दिन में पूरा कर लेते हैं। अब आप निकालोगे राम का एक दिन का कार्य, राम का एक दिन का कार्य, राम का एक दिन का कार्य हो गया एक बटा दस, श्याम का एक दिन का कार्य हो गया कितना, एक बटा पंद्रह, ठीक है। अब प्रश्न में ले जाके रख दो जो प्रश्न कहा कह रहा है। क्या कह रहा है कि पहले श्याम अकेले छह दिन करता है, तो श्याम छह दिन में कितना करेगा, छह बटा पंद्रह कार्य करेगा प्लस। अब यहाँ पे क्या होता है, छह दिन बाद दोनों साथ मिलकर करते हैं, मतलब एक बटा दस और एक बटा पंद्रह, एक बटा दस और एक बटा पंद्रह, और ये कितने दिन करते हैं, यक्स दिन करते हैं, तब काम पूरा होता है, ठीक है। इन दोनों लोग साथ मिलकर यक्स दिन कार्य करते हैं तो पूरा होता है। अब आप हल कर लो, छः बटे पंद्रह इक्वल टू एक्स बटे दस, सॉरी प्लस एक्स बटे दस प्लस एक्स बटे पंद्रह बराबर वन। यहाँ पे यदि हम देखें तीस हो गया, पंद्रह दुना तीस, छः दुना बारह, धन दस तिहाई तीस, तीन एक्स धन पंद्रह दुना तीस, दो एक्स बराबर एक। यहाँ पे यदि हम देखो देखेंगे तो पाँच एक्स प्लस बारह बराबर हो गया तीस, पाँच एक्स बराबर कितना हो गया, तीस में से घटा दो आप बारह, तो आप इसको हल कर लेना, जो आएगा उसमें आपको पहला छः दिन ले जाके जोड़ देना है, वही आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चले अब इसमें कर लोगे आप छठे, देखो यहाँ पे एक गलती हमने क्या किया है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे बोला है छठे दिन से, मतलब पांच दिन तक वह अकेले कार्य करता है, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच बटा पंद्रह होगा, क्योंकि पाँच दिन तक वह अकेले कार्य करता है, उसके बाद छठे दिन से वो जुड़ जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ पाँच बटे पंद्रह कर लेना है, बाकी वही चीज़ें हैं, आप कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था जो आप ना कर सको। देखो यहाँ पे यदि आप ये चीज़ नहीं करना चाहते हो तो यहीं पे साथ में निकाल सकते हो, राम और श्याम का एक दिन का कार्य बराबर एक बटा पंद्रह धन एक बटा दस, इसको हल कर लेना। तो यहाँ पे यदि तीस लघुत्तम आ जाता है तो दो प्लस तीन मतलब पाँच बटा तीस, मतलब आप कह सकते हो एक बटा छः, मतलब दोनों मिलकर जो है एक दिन के कितना करते हैं, एक बटा छः काम करते हैं। तो एक्स दिन में कितना करेंगे, एक्स बटा छः, तो सीधा आ गया पाँच बटा पंद्रह प्लस एक्स बटा छः बराबर वन, और यहाँ से आप कर लेना तीस इसका लघुत्तम आ जाएगा, ठीक है। पंद्रह दूना तीस, पाँच दूना दस और छः पैंतीस और पाँच एक्स बराबर एक, यहाँ से आ गया पाँच एक्स बराबर बीस और एक्स बराबर आ गया चार, चार ये हो गया, पाँच दिन पहले किया जाता है तो पाँच और चार नौ दिन, नौ दिन आपका सही उत्तर है, ठीक है। अब इसमें कुछ भी नहीं है, यदि आप ध्यान से प्रश्न पढ़ेंगे तो आप आसानी से हल कर सकते हैं, सिर्फ पढ़ने की ज़रूरत है, जल्दबाजी नहीं करना है। मैंने बार बार बोला है कि इस तरह के प्रश्न जो हैं बहुत ध्यान से पढ़ने होते हैं, तभी आप आंसर कर सकते हो। इस प्रश्न को भी ध्यान से देखिए। एक टंकी को दो नल ए और बी अलग अलग क्रमशः 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं, ठीक है, अलग अलग 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं। टंकी की तली में उसे खाली करने के लिए एक तीसरा नल भी लगा हुआ है। यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 15 मिनट में भर जाती है। बताइए कि तीसरा नल टंकी को कितनी देर में खाली कर सकता है। तीसरा नल टंकी को कितनी देर में खाली कर सकता है, ये आपको बताना है। ध्यान दीजिएगा, क्या बोला जा रहा है कि एक टंकी है, उसमें दो नल लगे, एक नल ए है, एक बी है, ठीक है, और ये जो ए और बी हैं ये इसको 20 मिनट में और 30 मिनट में भर सकते हैं। और टंकी की तली में एक तीसरा नल भी लगा हुआ है जो टंकी को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 15 मिनट में भर जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे यदि हम देखेंगे तो थोड़ा सा प्रश्न में त्रुटि है, मैं इसको करेक्ट कर देता हूँ, आप इसको करेक्ट कर लीजिए, एक मिनट का समय दीजिएगा। लास्ट लाइन में त्रुटि है, उसको करेक्ट आपको करना है। लास्ट लाइन में त्रुटि है, मैं बता रहा हूँ, वन मिनट का समय दीजिए। क्या करें, टाइपिंग वाले उतना ध्यान देते नहीं चीज़ों को, लापरवाही से टाइप करते हैं, जिसके चलते एरर आपको देखने को मिल जाता है। प्रयास किया जाता है कि इस तरह की चीज़ें ना हों, लेकिन फिर ही फिर भी आपको कहीं ना कहीं वो देखने को मिल ही जाता है। एक मिनट, देखो यहाँ पे है, एक बार आ, सारी चीज़ें सही है। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिया जाए उसे खाली करने के लिए, टंकी की तली में उसे खाली करने के लिए एक तीसरा नल भी लगा हुआ है। यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो पंद्रह मिनट में भर जाती है, ठीक है, करेक्शन नहीं है कोई, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया है दो नल उसको भरते हैं, ठीक है, एक तीसरा जो तली में लगा हुआ है वो खाली करने के लिए लगा हुआ है। लेकिन यदि हम तीनों को एक साथ खोल देते हैं तो टंकी तो भी पंद्रह मिनट में टंकी भर जाती है। कहने का मतलब है कि इसमें यदि हम देखें तो एक टंकी को भरने में लग रहा है ए द्वारा, ए द्वारा कितना समय ले रहा है बीस मिनट, बी द्वारा कितना ले रहा है तीस मिनट ले रहा है, ठीक है। ए टंकी को भरने में बीस मिनट लेता है, सी टंकी को भरने में तीस मिनट लेता है। क्योंकि यदि सी वाला भी चालू कर दे, मतलब ए भी चल रहा है, बी भी चल रहा है और सी भी चल रहा है, तो टंकी पंद्रह मिनट में भरती है, ये आपको पता होना चाहिए। यदि ए, बी और सी तीनों चल रहा है तो टंकी कितने मिनट में भरती है, पंद्रह मिनट में भरती है। अब यहाँ पे यदि आप देखोगे तो सी वाला जो नल है उसकी यदि हम बात करें तो सी वाला नल भर नहीं रहा है बल्कि खाली कर रहा है, और खाली कर रहा है तो इसको आप आगे इसके निगेटिव चिन्ह से रखोगे। हम मान लेते हैं कि माना जो तीसरा नल है वो एक्स मिनट में टंकी को खाली कर देता है, माना जो तीसरा नल है वो एक्स मिनट में टंकी को खाली कर देता है। तो अब यहाँ पे यही तो पूछा जा रहा है, बताइए कि तीसरा नल टंकी को कितनी देर में खाली कर देता है। हमने मान लिया एक्स मिनट में ये खाली कर देता है। अब तीनों जब चलते हैं तो पंद्रह मिनट में टंकी भरती है, ये आपके लिए की पॉइंट है। अब इसमें यदि आप देखो तो एक मिनट में कितना भरेगा, ए वाला एक बटा बीस, बी वाला एक मिनट में कितना भरेगा एक बटा तीस, सी वाला एक मिनट में कितना खाली करेगा एक बटा एक्स, बराबर कितने के हो गया एक बटा पंद्रह, क्योंकि कुल समय कितना लगता है पंद्रह मिनट लगता है इसको भरने में, तो एक मिनट में कितना भरेगा एक बटा पंद्रह। अब इसको आप हल कर लीजिएगा। इसका लघुत्तम यदि हम बात करें तो इसका लघुत्तम आप कह सकते हो साठ रख लेते हैं, आसानी होगा। Three plus two minus three plus two minus six, इस तरह से आप हल कर लीजिएगा, लघुत्तम लेके इसको हल कर लीजिएगा और आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है, कैसे हल करना है, इसको आप वन बाई सिक्स जो है इसका पक्षांतर कर दीजिएगा दूसरी तरफ, वन बाई फिफ्टीन इधर ले आइएगा और लघुत्तम लेके इसको हल कर लीजिएगा, जो भी आएगा वो आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कैसे करना है इधर देखो, जिसको ना समझ में आए, एक बटा बीस धन एक बटा तीस माइनस, इधर प्लस है ये, इधर आएगा minus, minus one by fifteen equal to one by x, one एक बटा एक्स इधर निगेटिव है, बराबर के इधर जाएगा तो पॉजिटिव चिन्ह आ जाएगा। लघुत्तम मैंने बोला साठ, तो बीस तिहाई साठ, तीस दुना साठ और पंद्रह चौके साठ, तो आप कर सकते हो यहाँ से भैया तीन दो पाँच, पाँच में से चार गया एक, एक बटा साठ बराबर एक बटा यक्स, यक्स बराबर साठ मिनट, यही आपका उत्तर है डी विकल्प। ठीक है, तो बहुत ही आसान सा था, सिर्फ हमें समझना था। चलें अगला प्रश्न, इसी तरह से ये भी है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे छह नल दिए हुए हैं और दिया है सभी नलों को एक साथ खोल देने पर टंकी कितनी देर में, छह नल दिए हुए हैं। यहाँ पे छह नल के बारे में बताया गया है कि पहला दस मिनट में भरता है, दूसरा बीस मिनट में भर सकता है, तीसरा तीस मिनट में, चौथा चालीस, पांचवा पचास मिनट और अगला साठ मिनट में भर सकता है। ठीक है, ये सबकी अपनी अपनी क्षमता हो गई, ठीक है, कि कौन कितने समय में भर सकता है। बोला जा रहा है यदि सबको एक साथ खोल दिया जाए फिर कितने में भरेगा, तो उसी तरह से जैसे ए वाला है एक मिनट में भर, एक ए वाला जो नल है वो दस मिनट में भर सकता है, तो एक मिनट में कितना भरेगा एक बटा दस। इसी तरह से बी वाला जो नल है वो बीस मिनट में भर सकता है, एक मिनट में कितना भरेगा एक बटा बीस। और इसी तरह से एक बटा साठ, छाठवें नल तक ले जाना है और इनको जोड़ लेना है, जो आ जाएगा उसी का उल्टा कर देना है, आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक, कुछ भी नहीं है, जैसे अभी तक आपने लगाया उसी तरह है। नहीं आता है समझ में तो निश्चित रूप से कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आपको जवाब दिया जाएगा। इसको बताएं, एक नल ए नल बी से तीन गुना अधिक पानी एक हौज में भरता है, यदि दोनों मिलकर उस हौज को बारह मिनट में भर देते हैं तो अकेला उसे भरने में कितना समय लगेगा। चलो बताएं, इसको आपके लिए ये होमवर्क है, ये प्रश्न आपके लिए होमवर्क है, इसको जरूर करके आइएगा। नहीं आता है कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा कल की क्लास से पहले, जिससे आपको इसका जवाब दिया जा सके, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन रहे हैं, ये सेक्शन आपके लिए महत्वपूर्ण है, लगातार यहाँ से प्रश्न बन रहे हैं, तो यहाँ पे हमें कोई कमी नहीं करनी है। ठीक है, चलिए धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।